कि अधियुज़ पूड़े इस लेक्शन क्लास्ट थे मैतमेटिक्स एंसियाटी हम आपको इक्विसेंस के वारे में तो फेर अधियर एक्विशन तो वैडियबल में उनके सोलुशन्स हम आपको लास्ट वीडियो में जो जनला इसन था उसमें आपको बताया था कि पेर अफिंड एक्विशन जो होती है अपकी दो वैडियेबल में उनकी स्टैंड फ्रमेट क्या है a1 x plus b1 y plus c1 equals to 0 and this is a2 x plus b2 y plus c2 equals to 0. This is the pair of linear equations in two variables right pair of linear equations two at a time variables are two x and y they are linear because degree of the variable is what one अब बात या आती है कि हमने जो थ्री पार्ट पर एकसाई थी उसमें कुछ वार्स प्रोब्लम थी कुछ थोरी दीगरी थी प्रोब्लम उसमें जानी कि कोई वार्स प्रोब्लम थी सब्सक्राइब करें तो आपको वांस उसको रिक्रेशन कर रहा था अब आपको इन इक्विशन के सॉलेशन पाइंट करें तो सबसे पहले बात इस 3.2 अक्सराइज और इसके इंड्रोक्षिन में हम यही बढ़ेंगे कि तो पेर ओफ लिनेर एक्विशन है उसमें कैसे कैसे हम कुण कोन कोंसे मेध्ड हूं हम रिचिस करने वाले हैं किस कि सरह की लांस होती हैं दो नाइन वो सकती हुब है एक उससे ब्लिक का बिससे अगर कोई एक भी जिरो हो जाता है माल यह जी जिरो हो गया तो यह लिए तो है कि लेकिन टुवरीबल ने लेकिन हमार में कपी क्या है पेर ओस लिएक्वेशन इन टुवरीबल्स चले लेकर लेकर देखिए मैं क्या काऊं इफ कि टू लाइन इंट्रसेक्टें मैं यह कहूं कि माल लिजिए कोई दो लाइन इंट्रसेक्ट करती है तो आपको बता कि माल लिजिए आपकी लाइन L1 है और यह कोई L2 लाइन है तो ध्यार रखिए कटा कोई भी दो लाइन एक से ज्यादा पॉइंट पर इंट्रसेक्ट नही कर सकते ही, any two line not intersect more than one point, अगर वो एक से ज्यादा बार intersect करते हैं, they are not lines, they are आप ध्याल रखें हम डिसक्राइब दो राइन के बारे में दो राइन कर सकती हैं दो राइन फैरल भी हो सकती है और दो राइन सूपर इंपोज एक उपर जस्ट प्रूसी आपके अलवर लाइन थी यह आपकी एल्टू लाइन थी यहां भी आपकी इसमें एल्वर लाइन है और ल्टू लाइन है बट देहां सूपर इंपोस्ट कॉंस्टेंट लाइन जस्ट अउड़ पूछ इचदर राइट यहां पे जो हमारे पास हैं जो इंफॉर्मेशन गरने वाले हैं कोई भी दो ला आपकी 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 आपक तो इनके केसे आपने ग्राफिकली तो बताएस है कि कोई दो लाइन कैसे आपने आपको रिपेसंट करते हैं इंट्रेक्टिंग में वह उनको सुपरिंपोर या फिर कॉंसरेट में या फिर और लेपिंग में लेकिन इसे हमें क्या मिलेगा देखें लाइन जब आपस में क्या मतलब कितने व्हान क्यों रिपेटिंग कितने वेता वन इन अहा किया बोलेंगे इनलार पेले क्रेंगी वह बहना यंदु ---- करती है, they are not parallel, the condition of parallel is that they never meet, they never intersect, then how many points are common there, no point is common, क्या लिखेंगे, no point is common, कोई भी point क्या है, common नहीं है, that's why what, no solution, इन लाइन से क्या है, कोई solution नहीं है, जब तक लाइन से मिलेंगी नहीं, intersect नहीं करेंगी, meet नहीं करेंगी, they doesn't have any solution, उनका कोई solution नहीं होता है, तो parallel lines नहीं मिलती है, इसलिए हम इनको parallel कहते हैं, और यह नहीं मिलेंगे, तो solution नहीं होगा कि लिए, किसी point को intersect नहीं कोई point common ही नहीं होगा, that's right, the parallel lines have no solution. And the last one is, coincident, right, coincident मतलब just overlapping, देख्या आप, इन lines पे बहुत सारे points common है, विच दो line होगे तो नहीं में, बहुत सारे points common होगे न, यह भी यह जी जो पहली line के, बहुत सारे points होगे, कितने अची कितने points होगे, एक line के कितने points होगे, infinite points, how many points on a line are, infinite, it means the number of points which are common, how many, infinite, infinite, how many solutions are of these equations, infinite solution, कितने solution, infinite solution, infinite solution, इस बात का, यह छोचोची बात यह आपको आनी चे, यह आपको किदे करते, कि when two lines are there in a plane, they intersecting, they are parallel and they are coincident, right, आप यह बताते हैं, कि solution depends on the number of points which are common in the lines, solution depends करता है, कि जो lines हमारे पास है, उनमें कितने points common है, जितने points common होगे, उतने solutions होगे, intersecting में सब एक point common है, how many solutions, one solution, पहले line में कोई point common नहीं है, how many solutions are there, no solution, and superimposed, the constant line है, उनमें कितने points common, infinite, that's why how many solutions are there, infinite number of solutions, अब बात यह आती है, कि माल लीजिए, हम आपको यह कहें, कि without solving, without solving, अजिए अपिकली, आप बिना solve किये, कैसे यह बताएंगे, कि कोई भी line क्या है, parallel है, कोई भी line intersecting है, या कोई भी line के है, superimposed है, या फिर coincident line है, या फिर कैसे आप यह बताएंगे, कि देवे हुए pair of lines में, एक solution होगा, या फिर कोई solution नहीं होगा, या फिर no solution, या फिर आफिर most line solution होगा, तो उसका भी एक method है, how we find, without solving, that the given number of lines of pair, that how many solutions are there, मतला, यह पेर of equations में, किसने कितने solution है, कैसे हम विदा सोल किये, बचा पाएंगे, उसकीज को देखते हो, आपने जो standard form लिख्ये है, किसके equations के, आपने standard form लिख्ये है, उसके रियल कॉपीसेंटा, उसके के बेसिज़ पहेंगे, हम first one, अगर a1 upon a a2, a1 upon, that not equals to b1 upon b2, if the ratio of the first coefficient x, of two lines, is not equal to the ratio of the second coefficient, a1 upon a2 is not equal to b1 upon b2, it means, lines are intersecting, lines are intersecting, यह पूचे हैं यह आपसे, Lines are intersecting, and intersecting lines से कितने solution होते हैं गटा, one solution, it means, exactly one solution, and after that, जब आपके पास एक बात हो रहाएगी, consistency and inconsistency, consistency, consistency and inconsistency, मां आपको बता दूँ, consistent solution, उन lines of pair equation के होंगे, जिनके solution, at least one, देखो दो बात आती हैं, एक का था है, at least, right, और एक आता है, at most, क्या आता है, at least, मतलब कम से कम, मैं यह बोलो, मैं कम से कम, दो रोटी खाऊंगा, कम से कम दो रोटी खाऊंगा, मतलब, दो तो मैं खाऊंगा ही, ज्यादा भी खा सकता, ज्यादा कितने हों में निकता, मतलब बात यह है, at least, हम यह कहें, कि कम से कम यह quantity, तो वो minimum value उससे कम नहीं, उससे ज्यादा, तो यह कहता है, consistency, कि ऐसे line of pair of equation, जिनके कम से कम एक solution तो हो, ज्यादा कितने भी हो सकते हैं, मतलब, ऐसे solution of equation of line, जिनमें solution कम से कम होना चाहिए, ज्यादा कितने भी हो, मतलब solution होना चाहिए, तो हमने यहां तो पढ़ा, एक यह line की, एक यह line की देख, आपके पास solution line थी, तो इनका one solution है, इनके infinite, इनके no solution है, इसका मतलब जिनके solution हो, उसका consistent है, और जिनका नहीं हो, इसका inconsistent, इसका मतलब यह होगा, कि intersecting lines, और coincident line में solution हो, कैसे होंगे, consistent, और पैंदर lines में no solution, इसका मतलब, inconsistent, तो गयान रखे है, by ratio of the coefficient of the variable, a1 upon a2 is not equal to b1 upon b2, it shows that the lines are intersecting lines, and if you know that, though two lines are intersect only one point, that's why how many solutions are there, one solution, then lines are intersecting, and they have exactly one solution, and the consistent solution of equation such that, we can say, the consistency said that, any pair of line, doesn't have any solution, that inconsistent, और जिनके solution होते है, एक या एक से ज्यादा, वो क्या होते है, consistent, तो इसका मतलब solution, कैसा होगा, consistent, कैसा होगा, consistent, कैसा होगा, consistent, पहली बाद, दूसरी बाद, मालीजे, a1 upon a2, एक्वल हो जाता है, b1 upon b2k, और ये एक्वल नहीं रहता, c1 upon c2k, the ratio of first two coefficient of the pair of linear equation, x is equal to the second ratio of the second variable, but, the second ratio is not equal to the third ratio of the coefficient ratio, c1 upon c2, c1, c2 are what, the constant terms है, without any variable, that's why, if a1 upon a2, first case में क्या था, a1 upon a2 is not equal to b1 upon b2, but in the second case, अगर first ratio equal हो गया, और second ratio equal नहीं, it means, it shows that, the given pair of lines are, what, parallel, this time the lines are, they represent to itself, parallel lines, and parallel lines never meet, that's why no point is common, and no point is common, that how many solution are there, no solution, because, solution depends on the number of points which are common to both the line, दोनों line में जितने point common होगे, उन पर solution depend करते हैं, sir, तो parallel line में तो कोई common है नहीं, अगर common होगा, तो parallel कैसे रहेंगी, because parallel condition तो यही है नहीं ते, never meet, वो कभी नहीं मिलती, जो difference उनके first position पर होता है, वहीं उनकी last position पर होता है, इसलिए उनकी definition parallel है, parallel है, parallel इसलिए बोलते है, में इस तरह की condition आ जाये, कि first ratio equal second ratio के है, लेकिन second ratio पर third ratio equal नहीं है, it means that situation represent the pair of equation which they are parallel, and parallel line never means that they have no solution, then how many solution of parallel lines are, no solution, and which type of solution is consistent and consistent, inconsistent, because inconsistent solution उनके ही होते है, जिनके solution होते है, एक या एक से ज्यादा, केंगे में पर अप्रम पिधर है प्रक्राइब ना कि अच्छा उसकते इस बाद का इसे जाल रखना है तो नो सुलेशन and solution of which type of solution is this inconsistent बहुत सी बारबुख में आपको नहीं दिया होता लेकिन एक नमबर में दिये वे यह pair of line का जो equation हम आपको दे रहे उसका solution consistent है यह inconsistent है it means you have to check the ratio of the given pair of equation and you find that if the lines are intersecting and constant line they have the solution of consistent solution otherwise there is the inconsistent solution of parallel lines and the last one is अगर माल जिए तीनों ratio equal हो जाते हैं first case में क्या था ? first case equal नहीं था second case में क्या हुआ ? second case equal नहीं था अगर माल लिजिए third case यह आ जाए a1 upon a2 equal है b1 upon b2 के और यह भी equal है even upon c2 के means all the related coefficients of both the variable and constant all are equal to any constant कोई भी value जो भी आपकी है अगर यह साए equal है it means it shows that the lines are constant line superimposed parallelism in देखिए इस तरह से तो बनासर अगर एक line दूसरी line के उपर आज आती है it means यह कैसी condition बने गए constant line की और एक line तो बने एक line के उपर दूसरी line है और आपको यह बजा है कि एक line के कितने solution होते है infinite because there are infinite number of points on a line solution तो क्या कायेंगी अगर इस तिने काय राशियो आता है तो किसको रिष्टन करेंगे consonant line को किसको करेंगे consonant line को then how many solutions are there infinite solution infinite solution there is no exact answer of this equation in equations का इन पेर का कोई exact answer नहीं होगा there are infinite number of answers अब कैसे भी कोई भी answer रिकाल जेपते है and which number of solution is this consistent this is the solution of a consistent this is the method to represent the given pair of equations by algebraically and graphically and by without solving we have to just clarify that the given pair of equations that how many solutions are there solution is consistent and inconsistent सब कुछ इस पे डिपेंड करता है यह एक basic format पूरा आपका है जो 3.2 अचिसा हो complete करेंगा बस आपको ध्यारित्ता रखना है कि जो आपके पास words problem दी है उसको पढ़के आपको आपको एक equation format में लाई equation format लाने के बाद जो आप से वो पूचिये आप ratio से बताएं ratio आप coefficient द्यान रखें a1, b1, c1 मैंने इसलिए लिए हैं या बुक ने इसलिए लिए हैं तो कि वो first line को represent करते है a2, b2, c2 इसलिए लिए गये हैं तो कि वो second line को represent करते है you have to check the ratio of the variable x, y and the constant term c1, c2 अगर first ratio equal नहीं है lines are intersecting intersecting lines, one solution and that is consistent second one is, if the first ratio of both the variable are equal and that second ratio is not equal to constant ratio c1 upon c2 just like that, it means they represent the parallel lines and parallel lines have no solution and the solution then which type of solution they have inconsistent solution and the third one is, all the ratio are equal then they represent coincident line and coincident line are infinite number of solutions and the solution is which type of solution is this, consistent अब ये metal आपको पूरा अगर आता है तो आप ये सोट से के 3.5 लाट के लिए कुछ भी नहीं है क्योंकि उसमें से पूचा ये गया है कि which of the pair are solution gives the one solution, two solution, infinite solution, no solution, consistent inconsistent, inconsistent, how many solution कैसी equation है, ये कैसी lines है तो वो सब इन पर defend करता है कि आप ratio चैक के नहीं कि लिए का coefficient का तो मैं आपको जो अक्सेसार की पाइंट 2 है उसका first question करवाता हूँ तब तक ये आप वीडियो को पूर्स करके देख भी सकते है अपनी book को open करें उसका first question देखें और उसको समझें उसके कुछ statement इसके से दी है कुछ word problem दी है और सबसे बड़ी बात आपके पास ये समझ आने वाली वेटा कि जो word problem आपको दीजाती है उसमें से reform कैसे कर equations को कि माल दीजिए हमने आपको question दिया और उसकी condition जो दी है वो यह है कि form the pair of linear equation आप जो pair of linear equation उसको बनाएं in the following problems and find their solution graphically आप उनके solution किस method से निकारें graphically method से algebraically method है हम बात नहीं पढ़ेंगों कौन पौन से थे आपके suggestion था elimination था cross multiplication था लेकिन देखो मैं question क्या पढ़ता हूं ध्यान सोना 10 student of class 10 क्या कहते है class 10 में बच्चे हैं कितने हैं 10 बच्चे हैं took part in a mathematics quiz मतलब इन a class 10 there are 10 students and they took part in a mathematics quiz तो यहां से data collect करना क्या है कि 10th class में कितने बच्चे हैं 10 पहले बाद if the number of girls is more than the number of boys four more कहता है कि अगर कुछ class में जो number of girls है वो boys से चाल ज्यादा है तो then find the number of boys and girls who took part in the quiz तो आप number of girls and boys के number बता हैं कि दिनों मेथवेडिक चूजिवें पार्ट यहां कितने थे बाद क्या है class 10 है 10 बच्चे हैं बच्चों में कुछ boys हैं जो girls की जो numbering है जो संक्या है वो boys सिर्फ चाल ज्यादा है तो आप बताएं कि उस quiz में कितने girls पर कितने boys पर हलाएं कि आप algebraically तुरंत बता दोगे इसको ऐसे तुरंत लेकिन कैसे उसको represent करें कैसे हम उसने equation बनाएंगी उन equation तो कैसे graphically हम सोल करेंगे मैं यह कहता हूं मैं कुसे नबर फ्रेस कहता हूं आप ध्यान से देखें मैं यह कहता हूं यह क्या है according to question condition according to question कहता है कि total 10 है total मतलब boys और girls दोनों को मिला दू total 10 total 10 मतलब boys plus girls x plus y equals to 10 second condition क्या कहती है number of girls देखो यह boys यह girls है second condition में यह girls boys से चार ज्यादा है number of girls 4 more than number of boys तो यहां यह condition ज्यादा है 4 इस से मतलब girls ज्यादा है boys से अगर मैं equal करना चाहूं या तो मैं girls में 4 minus करूं या मैं boys में 4 add करूं जो आप बचा लिए मैंने क्या कि आप boys में 4 add कर दिया अब तो equal होगे आप तो equal होगे बही यह boys से यह girls से girls जाता है यहां पे at this stage girls are 4 more than boys अब यहां से क्या मिलेगा x minus y equal to minus 4 अगर मेरे को algebra के लिए solve करना होगा अगर मेरे को algebra के लिए solve करना होगा लेकिन मेरे को solve करना मेरे के लिए graphically method को सा होगा मैं सब x plus y equal to 10 है x minus y equal to minus 4 है मैं क्या करूंगा x equal to 10 minus y table बनाओ न उसके कुछ point नहीं काओ न मैं देखी यह x से यह y आता मैं y माले जो 2 put करो x कितना आएगा y माले जो 5 put करो x कितना आएगा just you put the value of 1 and you get the value of x second one second condition put the value of y y जो जाएगा y जो जाएगा y जो जाएगा x and y y substitute करो y क्या substitute करो x कितना आएगा 7 put करो x कितना आएगा y y y y y आपने खुद रखी है यह आपको इस एक्विशन से भी है तो यहां से लोकेट अप्वाइट y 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 x y y y y y y y वर आंतर वाई हमने क्या रखा उन फाइफ लोकेट दो पॉइंट है अगर आप लो दो करना चाहें सब अबए आपके लान करने चाहें देखें चूर मों आपको लोगेट करना पहला थी इंट्राख यह आया है एक यह पॉइंट यह नहीं है पहला वाला यह पहला आपका यह है ठीज और यह आपका है यह सिक्स यह यहां से तीन और 456 युक्त दया और 1234 56789 10 यह अपका तीसरे पॉइंट अब आपकी जो सेटी लाइन वह ऐसी आ आई कि नहीं अगर आपके पॉइंट्स गलत हैं सुरीशन गलत है इसका मतलब अलग इन दिफेंट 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 में जाहें और आपने पॉइंट्स नहीं है तो साए यह की लैन पहें जाहें जबाव इसकी एक्वेशन क्या थिया आपकी दिफेंट यह यह लाइं इस्ट कर रहे हैं कहें थी का रहे हैं एक पॉइंट देघ्ट आ कॉइंट हमा थी को मा था लिए लाइख है अब के लिए बेटा नूबर आपर न जाहां यहां हो से हैंट्स आप देख सकते हैं तो टोर्त न governor 5 plus 7, 10 and girls are 4 more than boys. This is the situation to derive such type of problem by algebraically, graphically, or you have a solution. Second question, now you have a homework. Let's see it, understand it, represent that situation in algebraic format and find the solution by graphical method. In the next video, we are going to start the basic format, how we check without solution, that the pair of equation which is given, that how many solutions they have, which type of equation they are, किसने उसके solutions होगे, किसके तरे के solutions होगे, तब क्या के लिए, आपका जो homework का है, वो सिर्फ 3.2 का, जो question no. 1 का, second part है, वो. Thank you, have a nice day.